नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है देश की सभी बड़ी मंडियों के आज के आलू के ताज़ा भाव में। जी हाँ दोस्तों, आज हो चुका है 28 अक्टूबर 2020। देश की सभी बड़ी मंडियों में हाल ही फिलहाल में आपके क्या आलू के भाव चल रहे हैं, पिछले सप्ताह की तुलना में इस सप्ताह में आलू के भाव में कितनी तेज़ी और कितनी मंदी देखने को मिली है, साथ ही आने वाले समय में आपके आलू के क्या भाव रह सकते हैं, आलू का भविष्य क्या रहेगा, साथ ही मंडियों में कितनी आलू की आवक हो रही है, कितने आगे भाव में आपको उछाल देखने को कब तक मिलने वाला है। दोस्तों पूरी जानकारी, कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में दोस्तों ताज़ा भाव के साथ हम आपको देने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक जरूर कर दें, अपने साथी दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को जरूर जरूर शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि लगातार सही और सटीक भाव हम आप तक सबसे पहले पहुँचाते हैं। साथ ही किसान भाइयों, अगर आप अपना आलू बेचना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूरी जानकारी जरूर जरूर लिख दें, यानी आप कहाँ के रहने वाला है, कितना क्विंटल आपके पास आलू है, किस दर पर आप आलू बेचना चाहते हैं, ताकि हमारे साथ दोस्तों जो भी व्यापारी भाई जुड़े हुए हैं आपसे डायरेक्ट कांटेक्ट करेंगे, आपके आसपास पड़ोस के जो भी व्यापारी होंगे वो आपका आलू खरीदेंगे।
तो दोस्तों आज के हम सभी बड़ी मंडियों के ताज़ा सही और सटीक भाव देख लेते हैं। शुरू करते हैं उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश की दोस्तों बात करें आगरा मंडी की, दोस्तों आगरा मंडी में आपके 2550 से लेकर 2800 रुपये आपका आलू बिक रहा है। वही दोस्तों बात करें अलीगढ़ मंडी में तो 2950 से 3050 पर क्विंटल आपका आलू बिक रहा है। वही दोस्तों हम बहराइच की बात करें तो यहाँ 2820 से आपके 2940। वही दोस्तों बलिया की बात करें 2990 से लेकर 3120 तक आपका आलू बिक रहा है। वही दोस्तों बात करें बाकी बड़ी मंडियों के औसत भावों की तो दोस्तों लगभग यहाँ तीस रुपये किलो तक आपके आलू है वो थोक के भाव में बिक रहे हैं, यानी तीन हज़ार क्विंटल तक आपके आलू है वो हाल फिलहाल में बिक रहे हैं। तो यहाँ अच्छे खासे भाव हम मान सकते हैं, आगे भी इनमें उछाल देखने को मिलने वाला है। वही दोस्तों हरियाणा की बात कर लेते हैं। हरियाणा की दोस्तों यहाँ बात करें तो यहाँ औसत भाव हम आपको बता देते हैं। यहाँ औसत भाव यहाँ दो हज़ार रुपये से लेकर है यहाँ लगभग पच्चीस सौ रुपये तक पर क्विंटल है वो हरियाणा में आपके आलू के ताज़ा भाव चल रहे हैं। मध्य प्रदेश की दोस्तों बात कर लेते हैं। मध्य प्रदेश की गुना मंडी में 950 से लेकर 1500 रुपये तक, हरदा मंडी में 3000 से लेकर 3500 रुपये, इंदौर मंडी में 1000 से लेकर 3200 रुपये। वही दोस्तों बाकी मंडी में 3500 रुपये तक आपका है आलू यहाँ मध्य प्रदेश में बिक रहा है। महाराष्ट्र के दोस्तों आपको भाव बताते हैं, नासिक में आपके इक्कीस सौ रुपये से लेकर छत्तीस सौ पचास रुपये। वही दोस्तों यहाँ Mumbai onion and potato market में आपके सत्ताईस सौ लेकर से लेकर पैंतीस सौ रुपये तक आपका हाल फिलहाल में आलू बिक रहा है। औसत भाव की बात करें तो यहाँ छत्तीस सौ रुपये तक आपके ही सोलापुर मंडी में आपके आलू बिक रहे हैं।
वही दोस्तों पंजाब की बात करते हैं तो पंजाब की आदमपुर मंडी में बाईस सौ रुपये से लेकर चौबीस रुपये, अंजाला की मंडी में अट्ठाईस सौ रुपये से लेकर उनतीस सौ रुपये। औसत भाव की बात करें तो यहाँ भी चौंतीस सौ रुपये तक आपका मैक्सिमम है वो आलू बिक रहा है, यानी पंजाब में आपकी आलू की आवक अभी ज़्यादा हो रही है। वही दोस्तों राजस्थान की बात करते हैं तो राजस्थान की अजमेर मंडी में पच्चीस सौ रुपये से लेकर आपका अट्ठाईस सौ रुपये तक आलू बिक रहा है। चूरू मंडी में दो हज़ार रुपये से लेकर आपके तीन हज़ार रुपये, सीकर की मंडी में दो हज़ार रुपये से लेकर इक्कीस सौ रुपये तक आपका हाल ही फिलहाल में आलू बिक रहा है। यानी कुल मिलाकर कहें तो अच्छा खासा उछाल है वो भी देखने को मिला है। आगे भी किसान भाई को देखने को आलू के भाव में मिलने वाला है।